कि आप सब लोग आई होप आप सब लोग बहुत अच्छी होंगे जहां भी होंगे खुश होंगे और सुरक्षित होंगे से अब कर रही हैं किक दुरक्त भारुद्म करें दो सयोगे पीपना ब्लॉग सटार्ट कर दो कि मज़े लग पहुत है मैं लुजए बात की हुए यह बात ही है क्योंकि समय थोड़ा बीजी बीजी शिट्यूल था थोड़ा सा टैंस थी में किसी चीज को लेकर के ठीक है जिन्दगी है जिन्दगी में बहुत सारे उतार और चड़ाओ आती रहते हैं तो यह भी एक लाइफ और लाइफ का एक पार्ट है तो बस मुझे लगा थोड़ी कोपान का दिखाते हैं आपको कि यहां का वेदर कैसा है कि मैं यहां पर वीडियो बनाना बन करती क्योंकि कोई आ गया था तो आफ लोग ले जा रही थी बाहर का मौसम दिखाने है कि यह देखिए बिल्कुल भी धूप नहीं है ता देख सकते हो आफ लोग मतला बादल बादल सा पूरा चाया हुआ है अपकाल हल्की सी बारिश भी होगी थी आप है तो थोड़ा सा थंड़ा सा हो गया है मौसम अट अच्छा भी लग रहा है थोड़ा राहत पेली क्या भी दूना है बोकद ज्यादा तेज़ कि यहां है तो पहने सोचा चलो बाते भी करते हैं आप लोगों से अभी दिखाते हैं आपको प्लाजू करने के लिए तो कमेंट करके देगा कैसा लग रहा है और यह मैंने कब लिया तो पता है आपको मैंने लिया था यह 2020 में और 2020 के मार्चोड में लिया था और और वुमेंस रेस तो पिकनिक की वुमेंस रेस तो मैंने यह सूट लिया था कि मैं उसमें पहनूंगी बटर यह नहीं पहना था क्योंकि बहुत डीला डीला था फिराल अभी भी डीला यह देख सकते हो आप तो उसमें नहीं पहना था उसमें दूसरा सूट पहन लिया था यह रखा ही देख तब से रखा रखा मैंने आज इसको पहना है इतने दिरोबा काफी अच्छा भी लग रहा है तो तो फ्रेंड्स मैं घर आए तो मुझे कापी टाइम हो गया था बट एक ब्लॉग की अडिटिंग भी करनी थी तो आज जाना था तो वो करते करते तीन साड़े तीन बच गया थे और कम मेरी आख लगी मुझे पता ही नहीं चला तो मैं सो गई थी और तो कुछ बात ही नहीं कर पाया प्रों को से कपड़े भी नहीं चेंज कि आप देख सकते हो क्यों कि मैं लेट लेट तो नहीं थी तक आ गई थी बट पहले रज़े ब्लॉग शूट करना हूं शूट करते मतलब इसको एड़िट करना हूं अड़िट करते करते सो गई तो पता ही चला तो चली मैं लेके आई थी मैं एक पाम ट्री तो यह देखिए बहुत सुंदर पुर्णी मा आपके शाड़ो तो यह देखिए यह पाम ट्री लेके आई थी तो इसको मैंने अंदर ही लगा दिया है और अभी मुझे न एक मतलब प्लांटर अभी खुद से बनाना तो उसका मैं शेयर अब लेके आई थी बस यह दो इसको प्लावर पता नहीं क्या हुए इसको अब देख लिया यही दो प्लांटर जो मैं लेके आई हूं अभी मुझे और भी लेके आना है प्लांटर ही नहीं लगाने कले तो लो इनकी स्कूर्टी वापस से चाली हो गया पढ़ाई भी करना अब कल इसका इंग्लिश वन का एक्जाम है नहीं भी लग रही है कहते हैं चुटी चुटी भूग लग रही है तो क्या खाऊं जमन में नहीं आ रहा है कुछ यहां रखे हैं कुछ ग्रेप्स कोई बाद नहीं दो चले इसी को मैं खाती हूं और पुड़नी मा को भी कुछ दो के बूल गया तो चलिए ठीक है इसी अभी मैं तो रख रही हूं बाद में आप लोग से बाते करूं क्योंकि टूशन में बच्चे आते होंगे तो मुझे उनको पढ़ाना भी है तो फ्रेंड्स यह साम का टाइम था और यहां पर मैं बना रही थी मतब कुछ खाने के लिए मैं लिए कुछ स्पेशल मतब अलग सा ट्राई करती हूं तो रोटिया रखी हुई थी बहुत सारी तो यहां पर मैंने लिया है बेसन उसमें मैंने थोड़ा से मिलाया हल्दी पा और इन सब का एक अच्छा सा मैं पेस्ट बना लूँगी और बहुत जादा ना तो मुझे पतला बनाना है और ना ही बहुत जादा गाढ़ा बनाना है ऐसा बनाना है जिसे भजिया का बनाते हैं हम थोड़ा उससे पतला बनाना है देखिए मैं इसमें आपने कटका लियाा ओνनियन तोड़ा सांट। हारी बिर्च ऑरप घनियन, हारी तोड़ा सांग मेरे नहीं ठीट, के लिए, यहां फ़ये घमते को शींठी कीशे वावागा बहित तेज़ा, कुछले के उस चाहएँ तो वह दो बटर षेशार से पात्रों क्याली सबसे थे, नांने आ तो सच में बहुत अच्छा है बासी रोटी को कैसे हम यूज करके खाएं तो बस यह जो मैंने पेस्ट बनाया है यह रोटी को पर में इसको डाल दूंगे और अच्छे से इसको फैला दूंगी और इतना पतला होना चाहिए इस तरह की कॉनिटी होनी कंसिस्टेंसी होनी चाहि मैं अज़े लोटे पीजा कर देना आम लात्राओ और यह देकर सकती हो जब यह बना रही थी न तो मेरे कोई याद नहीं था कि मेरा गैस तेज है तो यह थोड़ा सा जल भी गया था वह आपको देखोगे भी आंगी कैसे जल गया था और यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा था और रेली बताओं इसका स्वाद भी बहुत अच्छा था तो आप लोग भी जलूर ट्राई कीजेगा कभी-कभी न ऐसे एक्सपेरिमेंट करते रहना चाहिए खाने का टेस्ट पदल जाता है और यह देखिये बस इसको अब हमें पलताना है तो यह देखिए मेरे रोटी हल्की से जल गए थी प्त कोई की नहीं अच्छी लग रही थी और यह देखिया को पलता के थोड़ी दिमाने तो यहां वे मैंने थोड़ी से सेजन चटनी भी अड़ी थी यह तो चाहो आप बेसन अप्लाई करने के पहले भी इसको एड़ कर सकते हो और बस इसको थोड़ी देर और सेखना है उसके बाद बस हमारा पीजा रोटी पीजा बनके हो जाएगा रेडी मेरे गर में तो सबको ब सबक्राइब कर दों कर दो टो यह कंए तो यहां मेरे रोटी पीजा बनके हो गया है आप देखे कितना यम्मी बिख रहा है और पता हमी को डाड़ी बदा हो दो चाहिए बुराई कर रहा है थेखां जो तो एक सबस्क्त कर बनाया बाल टो आप्सक्त अच्छवाओ के रहा ह तुम तो ढ़िख इभा गहिना मैं का गांटी बहुत ही अच्छी रिषिप है अच्छी रिषि पि ए रोटी का ऐसा यूज पहलीबर किया है मैंने अमेजिंग बहुत अच्छा आप लोग भी जरू ट्राइब केज़ेगा चलिए और बना लेती तो एक ही बनाया था पहले बुला टेस्ट करेगो अगर अच्छा लगेगा तो आगे बनाऊंगे जरूस नहीं बनाऊंगे तो चलो और बनाती हूँ तो यहां पे डिनर मतब कर लिया डिनर क्या बस वही मैंने बनाया था वही पीजा तो एक दो और एक्स्ट्रा बना लिये थे तो उतने में सबका पेट भर गया था और सुबे की सबजी रखी थी धाल चौल भी रखे थे तो वही सब कुछ गरम कर दिया था और तीन लोगों हम तो हैं और मेरी बेटी था कहते हैं गाती है उसको पीजा और इसारी चीज बिल्कुल भी पसंद नहीं है नूडर्स में इसको मैगी पसंद नहीं है जिसमें वैजी में सब्सक्राइब से अले हटी वह पास्टा खाती है एक तरह से बहुत अच्छा भी है और सैंड्विच ह तो बिल्कुल नॉर्मल पोटेटो वाला ही खाती बागी नहीं खाती है उसका सबसे फेबरेट खाना आपको बता हूं तो दाल चावल उसको दाल चावल बहुत पसंद थोड़ा सा घी यह चार मिक्स कर दो तो बस यह उसका खाना है तो फटा फट यहां पर जो बरतन है वह मै तो घड़ी की और यहां पर देखे पुड़निमा उसके पापा के जो कपड़े हैं जो डेली यूज वाले तो यह साल मेरा में रखे रहते तो रख रही है और मेरे भी रखेगी अभी और यहां पर मैंने फेस वाश किया तो स्कूल साने के बद तो किया था बटा भी सोती सम तो कि जल्धी आओ अपस और वाले अखने को ने यी ऐखने यो पर आपने टेबल के ऊपर के देखा ममा एक मंछकम में बेटी कितना काम करती है आप लोगोंरों कि को फोल 54 चयान चारही हैं मैं लूपर प्रोपर्टी अपने मेरे नाम तो कोई प्रोपर्टी नहीं तो क्या करों लैप्टॉप है पिटा वो निमा रत करों तो फ्रेंड्स कोड मॉर्निंग तो आज यह अगले दिम नेक्स्ट मॉर्निंग का वीडियो है अब कल मैंने आपको दिखा थी हां का वेदर कैसा है और अगर चलो आप लोगों से थ्ठोड़ा बात करके वीडियो का एंडि कर देती हूं तो आज दिन बुद्ध वार इदे जिएगरी साडी पहनने चाहिए lab six मंगल नेगी σου हार के दिन आबटाय पीला शेकर के लनीवार की भरिया का थिन ल मैंगल रपशने काली कॉंडॉ इस तरह से उस देज डिवाइड रहते हैं उसके साफ से साड़ियां पहननी चाहिए तो अब मेरे पास थी ग्रेन साड़ी तो मैं इसको आज पहन लिया तो चलिए इसी के साथ मैं करूगा अपने वीडियो का आई अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लिस वीडियो को कीजेगा विलेंग अच्छे से व्लॉग के साथ तक तक के लिए बाय अपना ध्यान रखें खुश रहें मस्त रहें